खंडहर में तब्दील हो चुकी है मधुबनी की ये इतिहास। जर्जर कमरे इतिहास को दोहरा रहे हैं। ये 1901 में बनाया गया मधुबनी का वाटसन हाई स्कूल है और इस स्कूल से इस बॉयज़ हॉस्टल से कई लोगों ने पढ़ के बड़े बड़े मुकाम हासिल किए हैं। लेकिन बदहाली ऐसी ला, लापरवाही ऐसी हुई कि आज हॉस्टल के इन कमरों पे तो ताला लगा हुआ है और यहाँ के जो ग्राउंड है उस पर मवेशियों का अड्डा बन चुका है। मवेशी आते हैं, यहाँ बैठे हुए रहते हैं, लेकिन कोई इस पर ध्यान नहीं देता है। हाँ हॉस्टल वार्डन ज़रूर है, लेकिन उन्होंने भी इसको अपना एक आशियाना बना लिया, अलग से एक कमरे बना लिए, फ्लैट की तरह वो रहते हैं। और अमूमन आप इसी तरह की तस्वीर बारह महीने आप देखते हुए जाएँगे मधुबनी के इस वाटसन हाई स्कूल के बॉयज़ हॉस्टल में। ये देखिए क्या हालत हो गया है। चूँकि 1901 में सर ए एन वाटसन जो हैं वो सब डिविजनल ऑफिसर बन के आए हुए थे यहाँ पर। उन्होंने इस स्कूल की, हाई स्कूल की स्थापना की हुई थी। इसका नाम वैसे सूरज नारायण सिंह देव नारायण ये हाई स्कूल का भी के नाम से भी अब जाने जाने लगा है। अब यहाँ की हालत देखिए क्या है। ये बॉयज़ हॉस्टल है अपने आप में। आप यहाँ देखिए तमाम कमरों पर जो है ताले लगे हुए हैं और जिस कमरे पे ताले नहीं लगे हैं उस पर आप समझिए इंक्रोचमेंट हुआ है। इंक्रोचमेंट किसने किया है? जो यहाँ कुछ दिन में पढ़े लिखे थे उन्होंने कब्जा किया हुआ है, बैचलर कर रहे हैं, मास्टर्स कर रहे हैं, लेकिन हॉस्टल में रहते हैं टेन प्लस टू वाले ही स्कूल के हॉस्टल में। और लेकिन किसी की नज़र नहीं जाती है, ना इसके रख रखाव पे, ना मेंटेनेंस पे, ना इसके भवन बनाने को लेके। ऐसा नहीं है कि बीच शहर में है। इस हॉस्टल के, बॉयज़ हॉस्टल के पीछे में आप जाएंगे तो मधुबनी के जिलाधिकारी का कोठी है, एसपी के कोठी है, कोर्ट कचहरी है, तमाम प्रशासनिक भवन है, कलेक्ट्रेट है और इसके जस्ट महज पचास कदम की दूरी पर ये बॉयज़ हॉस्टल है। लेकिन इसकी स्थिति अभी फ़िलहाल यही है कि खंडहर में ये तब्दील है। छत है नहीं, खपरेल से जुड़ा हुआ है। जो भी बच्चे इसमें रहते हैं, वैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि इस कमरे में कम से कम 25-30 कमरे होंगे फ़िलहाल इस बॉयज़ हॉस्टल में, और आधे से ज़्यादा कमरे बंद हैं और जो भी खुले हुए हैं उसमें कुछ बच्चे रेगुलर हैं, नहीं तो किसी ने इस हॉस्टल पे इंक्रोचमेंट किया हुआ है। ये एक वक्त में इस मधुबनी के इस स्कूल ने कई बड़े बड़े नाम दिए हैं जो आज के डेट में बड़े पदों पर हैं, बड़े मुकाम हासिल किए हुए हैं, लेकिन इसकी बदहाली में कोई ये नहीं हुआ, कंटिन्यूटी बदलते गई और हालात अब ये है धीरे धीरे कि अब इतिहास में ये तब्दील होते जा रहा है। और आने वाले महज कुछ सालों में एक दशक का इतिहास जो है, 1900 का इतिहास जो है, अब पन्नों में अगर आप कह सकते हैं तो सिमटने वाला है। बस बदहाली के वजह।